और राज्य सरकार ने 12-15 नवंबार के बेच होने बाली UKPCS की मैन परिक्षा को इस्तगित कर दिया है और अब यह परिक्षा जन्वरी के महीने में होगी लेकिन अभी तक इसकी कोई भी तिथी निर्धारित नहीं की गई है UKPCS की मैन परिक्षा इस्तगित होने पर हलत्वानी सिक्वंगरिश बदाय कि सुमित हिर देश ने राज्य सरकार का अभार व्यक्त Tibet किया है कि UK PCS की मैं परिक्षा के लिए चात्रों को काफी समय मिल जाएगा और एंसे भी उनकी तैयारी भी अच्छी होगी सुमित हिरदेश ने कहा कि इसके लिए उनके द्वारा राज्य सरकार के कैबिनेट मंतरी, सौरभ बहुगुणा, सुबोध उन्याल और बधान सभा की अध्यक्ष रितु खंडूलिश भी बात की गई थी एंसे में सभी ने प्रयास किया और UK PCS की मैं परिक्षा जन्वरी तक के लिए टाल दी गई है, जो की छात्रों के लिए एक बड़ी जीत है हल्दुआनी से दीपक अधिकारी की रिपोर्ट जो समय सीमा मिलनी चाहिए इतने बड़े परिक्षा के लिए समय सीमा उने नों दीए तो अधिकार मिला है उनको सरकार को बाबाई ही इसमें भी नहीं लूटनी चाहिए बलकि इस परिक्षा को और पहनी नजर से कैसो सुधार सके अधिनास चैन सिवायोग में जो गलतिया हुई है वो लोक सिवायोग पुना उनको ना जीवत करें तो यह इन चीजों पर नहीं दौर फर्माना चाहिए और मैं बच्चों को विशेश आभार उनको प्रकट करना चाहता हूं कि हमारे सब उनका संधर्ष कामया वह उश्वर करें ऐसी संधर्ष जीवन जी के अच्छे मुकाम पर अपने मुकाम पर पहुंचा हूं